हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। I hope you बहुत मस्त होंगे। आज हम फिर से एक इलेक्ट्रिकल पैनल बनाने जा रहे हैं। ये पैनल प्लाई द्वारा बनाया गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसका लंबाई चौड़ाई 1.5 बाई 1.5 है। तो इसमें अभी हम पूरा इलेक्ट्रिकल का सिस्टम सेटिंग करेंगे। MCB box है, साथ में दो किटकट ग्रिप है और एक होल्डर है और एक 8 मॉडलर का प्लेट है। इसका क्या काम है इसे हम बाद में देखेंगे। इसे निश्चित नाप के अनुसार सीधाई रखकर हम सभी सिस्टम पे निशान लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, निशान लग चुकी है, सबको हम फिलहाल हटा लेते हैं और इसे हम ड्रिल के माध्यम से सभी निशान पे होल करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए, पूरा वीडियो आपको समझ आएगी। इसका वायरिंग कर कर भी अभी हम बताएंगे इसे किस प्रकार करनी है। तो फिलहाल फ्रेंड्स, हमारा कटिंग हो चुकी है, ये बोर्ड का भी कटिंग हो चुकी है, साथ में MCB box, grip और होल्डर का भी निशान लग चुकी है। ब्लैक कलर होने की वजह से ये अच्छी से दिखाई नहीं दे रही है। इस प्रकार रखकर हम मेडीगार्ड स्क्रू या नट बोल्ट स्क्रू द्वारा कस लेंगे। तो फ्रेंड्स, अपना पूरा सिस्टम लग चुकी है, इसे हम नट बोल्ट द्वारा कस भी चुके हैं। तो इसका वायरिंग किस प्रकार करेंगे, चलिए हम आगे देखते हैं। तो फिलहाल फ्रेंड्स, इसमें हम डीपी को सेटिंग कर लेंगे। ये डबल पोल का कनेक्शन है, जिसे डीपी या आइसोलेटर भी कहते हैं। साथ में आपका जितना सर्किट बन रहा है उस प्रकार एमसीबी का सेटिंग कर लेंगे। तो सभी एमसीबी को इस प्रकार सेटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, एमसीबी सेटिंग हो चुकी है। आप देख सकते हैं डीपी की इनपुट कनेक्शन में भी दो वायर निकली हुई है, जो कि इस प्रकार इसे नीचे से हम पार कर चुके हैं। और डीपी के दो ऊपरी भाग आउटपुट से भी दो वायर निकली है। ये प्लस पॉइंट है जिसे हम सभी एमसीबी में जोड़ेंगे ताकि सभी एमसीबी में आपका एल पॉइंट चला जाए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं एल पॉइंट हम एक एमसीबी में दे चुके हैं और न्यूट्रल पॉइंट ऊपर की पत्ती में दे चुके हैं। तो इसे हम नीचे से इनपुट कनेक्शन जो कि डीपी में आ रही है, सभी एमसीबी में इस पत्ती द्वारा हम एक दूसरे से कनेक्ट कर चुके हैं। यदि एक एमसीबी में भी एल पॉइंट देंगे तो सभी एमसीबी में चली जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसे हम इस प्रकार पलट लेंगे।
ये आपका डीपी से निकली हुई दो वायर है जो कि इस 8 मॉडलर में अभी हम कनेक्शन करेंगे। उसके साथ दो वायर हम इस प्रकार और पार कर लेंगे, जो कि यहाँ से हम इनपुट कनेक्शन देंगे जो मीटर से वायर आएगी, और एक किटकट द्वारा आउटपुट कनेक्शन है। तो आउटपुट कनेक्शन को हम जोड़ लेते हैं और इसे भी इस तरफ पलट कर देख लेते हैं। ये वायर जो कि आपका किटकट ग्रिप से आई हुई है, दो वायर है। तो फ्रेंड्स, न्यूट्रल न्यूट्रल पॉइंट को हम जोड़ लेंगे जो डीपी से आई हुई है और एक जो किटकट से आई हुई है। इसमें दो वायर और हम एक्स्ट्रा जोड़ लेते हैं। ये वायर हम क्यों जोड़ेंगे चलिए बताते हैं। ये पॉइंट जो है फ्रेंड्स, ये इन्वर्टर चार्जिंग के लिए है, एक 5 पिन, और दूसरा इन्वर्टर आउटपुट के लिए है। और साथ में फ्रेंड्स एक 5 पिन आपका जनरेटर कनेक्शन के लिए है। तो जनरेटर कनेक्शन फिलहाल हम छोड़ देते हैं, एक इन्वर्टर चार्जिंग के लिए पॉइंट दे देते हैं और एक इन्वर्टर आउटपुट के लिए है। साथ में फ्रेंड्स दो इंडिकेटर लगी हुई है, जो कि एक मेन लाइट का संकेत देगी और दूसरा इंडिकेटर जो कि आपका इन्वर्टर लगने के बाद जलेगी। तो फिलहाल इसमें हम न्यूट्रल पॉइंट को कनेक्ट कर देते हैं और अच्छे से नट को कस लेंगे। और दूसरा न्यूट्रल पॉइंट फ्रेंड्स एक इन्वर्टर चार्जिंग पॉइंट में 5 पिन में लगा देंगे। इस इंडिकेटर पॉइंट को हम इन्वर्टर के सभी सर्किट वायर में कनेक्ट कर देंगे, ताकि जब भी इन्वर्टर का आउटपुट लगेगा तो आपका एक इंडिकेटर जलेगी। और इसी प्रकार इस एल पॉइंट को भी कनेक्ट कर लेते हैं। इसे भी इन्वर्टर बैटरी चार्जिंग में कनेक्ट कर देंगे। इसके साथ एक इंडिकेटर वायर को भी कनेक्ट कर देते हैं। तो इसका भी एल पॉइंट का नट खोलकर अच्छी तरह से कस लेंगे। वीडियो को ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल भी समझ आ जाएगी। एक बार और रिपीट कर सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ से देख सकते हैं ये जो वायर आई है ये ग्रिप से होते हुए आपका एक इन्वर्टर चार्जिंग में आ चुकी है और ये दूसरा इन्वर्टर आउटपुट का है। इसके साथ हम एक इंडिकेटर का वायर लेकर सर्किट का सारा इन्वर्टर वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आप भी एक हाउस वायरिंग का वर्क करते हैं तो इस प्रकार पैनल बना सकते हैं।